कि यह स्विया वसाइमेंट नमबर 3-101 आज हम देखते हैं कि इससाइमेंट का सेकिंड पॉर्शन क्या है तो से पहले मैं फस्ट पॉर्शन के रिवाइब करवा दूं इससे पहले हम कर चुके हैं एड पॉर्शन है पॉर्शन में हमने टाइटल लिखा था और एक टेबल का जनरेट किया था जिसकी मदद से जनरेट हुआ है उसमें कोर्डिंग की थी और हमने कंडिशन भी लगाई थी कि अगर नंबर एक से छोटा होगा तो उपर इन्पूट का मेसेज आज जब एक किस तरह आएगा स्क्राइब कि यह जो हमने चीज लिखी है इसकी वज़ा से यह मैसिज आएगा क्योंकि यह अन्यबल करता है क्लाइट साइट स्क्रिप्टिंग को आप पेज़ किया आगे हमने वैरियेबल लिए थे नमबर को चेक किया था इवन काउंड रोड काउंड में इंक्रिमेंट किया था अब हम देखते हैं अगे अब बोडी के बोडी के बोडी को कई बिखे देजिया आप लोगों ने और अब टेबल चेनेटर लिख दिया मतलब नाम लिख दिया कि जो चीज़ हम कर रहे हैं और टेबल का बोडर स्टाइल वन का है को कि और डायमेंट टेबल की सेंटर में मतलब पेच के सैंटर में टेबल और बयब रावन कर लईट गरिए अब यहां से टेबल की रोज्णर डेटा टेंबल की पहली रोघr कि उसमेंने लिखा टेवल नंबर कि अब टेवल की लेंथ सेकेंड रो में लिखी कि यहां पर टेबल टैब यह एंड हो गया अब हम देखते हैं कि मतलब यह जो चीज़ समझने की उपर आप लोगों को समझ आ भी जाएगा अगर मैं आ भी समझाता हो तो लेकिन यह चीज़ थोड़ी समझने के जनरेट बटन क्या मतलब यूजर ने कोई भी इंपुट किये एक नंबर एंटर किये और एक टेबल की लैंट एंटर किये तो य दिन और और ओड वैल्यूज आ जाएंगी कितने ही टोटल रियूज़ और टिं इन कितनी है टोटल ओड वैल्यूज उसके बाद को लट चल पड़ेगा जहां टेबल जड़ेगा वो एक टेक्स डेडиया होगा टेक्स डेडिया मतलब जहां पे बहुत जादा जगा होती है टेक्स के लिए वहीं पर यह आउट्पूड इस्पले होगी मतलब आउट्पड कौन से डिस्पले होगी हमने एक नमबर एंटर किया और टेबल की लेंग एंटर की जा रेट बटन पर क्लिक किया इवन वैलिज और वैलियू जा गई और आउट पुट टेबल का टेक्स एरिया में शो हो जाएगा कि यहीं इसाइमेंट में हैं नकिए इंशाला मैं CS201 की इसाइमेंट की वीडियो भी बना रहा हूं इंशाला वो भी मैं आपको साथ साथ संजाता हूं ठीक है जी थैंक्स वर बाचिंग अल्ला आपको